सल्मान खान और यूलिया वंतूर के ब्रेक अप को लेकर तमाम तरह की एटकले लगाई गई लेकिन कुछ भी साफ तौर पर सामने नहीं आया लेकिन अन दोनों का ब्रेक अप क्यों हुआ इसकी असली वज़ा अब सामने आ गई है कहा जा रहा था कि यूलिया और सल्मान का ब्रेक अप कुछ आपसी मतभे दो और यूलिया के रहन सहन को लेकर हुआ लेकिन अब जा कर यूलिया ने इस पर अपनी चुप API तोड़ी है हाल ही मेक रुमैनियन मैगजीन को दिये इंटिव्यू में यूलिया ने कई ऐसी बाते कहीं जिने जानकर लगता है कि अब वो सल्मान से दूरी बना चुकी है यूलिया ने ये भी संकेत दिया कि आखर क्यों वो सल्मान का साथ छोड़ गई एक अंग्रेजी वेबसाइट की ख़वर के मताविक यूलिया ने इंटिव्यू के दोरान कहा भारत जाकर मुझे काफी कुछ सीखने को मिला मैंने हिंदी में गाना शुरू कर दिया है मैंने कुछ सिंगिंग के लेसंस भी लिये वहाँ और यहां में बहुत अंतर मुझे देखने को मिला लेकिन मुझे इसकी आदत हो गई वहाँ के लोगों की मानसिक्ता, कल्चर, लोग सब अलग है वहाँ आपको ज्यादा प्राइवसी नहीं मिलेगी वहाँ पर एक ही घर में बहुत सारे लोग रहते हैं अईसा लगता है कि यूलिया को प्राइवसी पसंद है या उन्हें परिवार का एक साथ रहना पसंद नहीं है इसके अलावा यूलिया ने भारत में कैसे कपड़े पहनने चाहिए इस पर भी कहा हमें ये भी सिखाना चाहिए कि गली में जाते समय कैसे कपड़े पहनने चाहिए मुझे बात में पता चला कि वहां के लिए मेरी ड्रेस नीचे से कुछ जादा ही छोटी है मुझे ये भी भारत में सीखने को मिला साथ ही कूभाशाएं भी अब सवाल उटता है कि आखिर वो कौन था जिसने यूलिया को बताए कि वो कुछ जादा ही छोटी ड्रेस पहनती है क्या वो सल्मान थे उनकी मा थी या बहन बता दें कि जहां यूलिया इंदनों रोमैनिया में ही है वही सल्मान को लेकर इन दनों काफी अफवाहें उड रही है कहा जा रहा है कि उनके और एक्टरिस औरवशी रौतेला की बीच नजदी क्या बढ़ रही है लेकिन अब सच क्या है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा फिल्हाल तो ये देखना बाकी है कि यूलिया की इस बयान पर सल्मान का क्या रियाक्शन होगा